आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं रना में से दान तक नहीं होते हैं, रिष्टरी आएक्यो पैप का बहुत बहुत स्वागत है, दोस्तों हमने तो वैसे बहुत सारे IS IPS Officers की बायग्राफी रिव्यू की है, हमने बात किया अशो खेमका की, किंजल सिंग क की, हमने बात की है, के पीएस गिल की, कनन गोपिनाथन, और अब तो मैं भी भूल गया हूँ, दोस्तों, मैंने कितने IS और IPS Officers की बायग्राफी रिव्यू की है, और आज हम बात करेंगे, जूलियो रिबेरो की, अगर हम इनकी बात करते हैं, ये कैसे IPS Officers थे, DCP थे ये वैस पंजाब में खालिस्तानी मुमेंट पीक पे था, 1980s में, और पंजाब में कोई भी जाने को तायार नहीं था, तो जूलियो रिबेरो गए थे, और सब को ठीक कर दिया था, और उसके बाद फिर KPS गेल है, अब उनकी बाग्राफी अवेलिबर है, तो आज हम जूलियो रिब लेकिन कुछ चीजों से वो असेहमत है, यह बोलते हैं कि जिस तरीके से अटल बिहारी वाचपही ने सरकार चलाई, अगर वैसे सरकार चले तो जाद अच्छा है, तो हम सब कुछ देखेंगे, जूलियो रिबेरो बहुत सारे आइटिकल्स रिखते हैं, इन्होंने अपनी और इटिकल्स बहुत सारे आइटिकल्स हैं दोस्तों, पढ़िए दोस्तों इनको फॉलो करिये, इनके आटिकल्स काफी जादा हेल्प करेंगे आपको, तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, सिर अर्सकोर एकनेक्ट मेरा फेसबूक पेज है, सिधा अगनियो तरी के ना रिबेरो की बात करें तो इनका जनम हुआ था 5 मई 1929 में बॉम्बे में हुआ था ठीक है यह बंबई में जन में थे अब इनके पिता जी थे पोस्टरल ऑफिसर ठीक है एक अच्छे खासे परिवार से आते थे जूलियो रिबेरो खुद बताते हैं इनकी जो शुरुवाती प मानता हूं और रिलिजन वैसे भी किसी का नीजी मामला होता है जादा इसमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए संप्रदायवाद नहीं फैलाना चाहिए गलत है पॉलराइजेशन बिल्कुल गलत होता है ठीक है तो जूलियो रिबेरो सेंट जीवेट्स में पढ़ते थे और इनके जो पूरी पड़ाई मतला पूरा जीवन इनका बॉंबे में ही गया हाला कि पूरे पूरा देश में घुमने आसी बात नहीं है यह पंजाब में भी इनके दिल के हमेशा करीब रहा और इसी लिए इनको बोमबे मिला भी जब यहाई-पेस में जोइन किया था थीक है तो यह चीज है वैसे आपको बता दो कि इनको पद्मभूशन भी मिल चुका है 1987 में 1987 में ठीक है ना जो कि 3rd highest civilian award है पहला बारत रत्न दूसरा पद्मभूशन थीसरा पद्मभूशन चौथा पद्मश्री ठीक है ना तो पद्मभूशन अवाइडी भी है अब हम देखते हैं क इनके career की शुरुवात कैसे हुई इन्होंने Indian Police Service 1953 में जोइन की ठीक है पहले तो जब ये college से निकले ठीक है जब ये college से निकले तो ये इन्होंने Indian Express को जोइन किया ये as a sub editor वहाँ पे काम किये और उसके बाद इन्होंने Indian Police Service को जोइन किया ठीक है जायर सी बाता एक्जाम न तो मैंने आपको दाउद इब्राहिम के बारे में बताया था ठीक है दाउद इब्राहिम की यो crimes of दाउद इब्राहिम अंडर वर्ल्ड की शुरुवात कैसे हुई पठान गया एंग कैसे उठा वरद राजन से शुरुवात हुई ठीक है देखे मुंबई में क्या था साउथ इंडियन्स का राज था चितनी भी वाइट कॉलर्स जॉब होती थी वह साउथ इंडियन्स को मिलती थी मराथास साइड लाइन हो गय थे और यह भी जूलियो रिभेरे बताते हैं अब बाला साहब ठाकरे की बाग्राफिय मेरे देखिएगा तो उसमें आपको पता मराथी तो दिखते ही नहीं है तो वहां से फिर मराथी जो एक अंदोला ना वो शुरू हुआ तो जूलियो रिभेरो ने बहुत ही करीब से देखा हाला कि मुंबई को बहुत सेटी बताते हैं ठीक है रेप में जो डेथ पेनाल्टी होती है जूलियो रिभेरो उसके कि मुंबई को एक खांपल बना सकते हैं अपने शहरों को कैसे क्योंकि मुंबै इस और यहां पर कुछ नकुछ काम करता रहता यहे भी रिभेरो बताते हैं ठीक है तो यह सारी चीजा है कुछन्ता कामेंबाटर, ठीक ही और पढ़ रहा है स्मगलिंग हो रही है सोने की स्मगलिंग होती थी दोस्तों और यहां पर जूलियोर रबेरा बताते है जब इन्होंने पुलिस सर्विस जॉइन किस सूरी रवेरा बताते है एक नेकस्स स्वाइब पॉलेटीश्टीशन अंडरवर्ड और पुलिस का यह पूरा निक्सिस है, दाउद इब्राहिम को 3-4 पर पकड़ने की कोशिश की गई, ऐसे कई operation हुए, पुलिस की वज़े से यह नहीं हो पाया, जी हां, अंडर वर्ल्ड और पुलिस की जबर्दसत साथ गाट है और पुलिटीशन की भी, अब तो आला की बहुत काम हो गई है लेकि 1980s के सभए में जब दाउद इब्राहिम का उदय हुआ, तो बहुत जबर्दस तरीके से साथ गाट थी, अब दाउद इब्राहिम के बारे में मैं तो इतना नहीं बताऊंगा, अंडर वर्ल्ड की कहानी मैंने पूरी अल्री तो तीन लेच्छेज उस पे लिए है, उसमें भी जो Commissioner है, ऐसा बोला जाता है कि काफी हद तक Julio Ribeiro से, सत्या मूवी में, जो Commissioner का रोल परेश्रावल ने प्ले किया है, काफी हद तक Julio Ribeiro से inspired है, हलाकि उसमें उसकी मौत हो जाती है, लेकिन आपको पता दो Julio Ribeiro पे भी तीन-चार assassination attempts हो जी हुए है, दो तो सबस पैसा पहुँच जाता था पॉलिस स्टेशन में, और पॉलिटीशन तो वैसे ही ऐसे लोगों को साथ चाते हैं जिनके पास पैसा हो, ठीक है, पॉलिटिकल फंडिंग बहुत होती थी पहले इस तरीके से, इल्लीगल पॉलिटिकल फंडिंग बहुत होती थी पहले, यह जो कि दोवाल ने पूरा स्ट किया था, इक है ना, दो लोगों को उन्हें हायर किया था, दो लोगों को उन्हें हायर किया, दाओद इबराह्यम को मारने के लिए, लेकिन जब यह operation इकदम पीक पे था, लास्ट पे पहुँचने वाला था, तभी पुलिस को पता चल गया, और आभीकारिक नहीं होते हैं यह बताते हैं कि और यह आधिकारिक में बड़ी प्रबल्म है और इसलिए जूलियोज sust рублей за आना ही चाहिए मैं यहां पर इनकी लाइफ और इनकी आर्टिकल्स को मिक्स करके चल रहा हूं दोस्तों ठीक है तो यह थोड़ा सा ध्यान रखेगा जूलियो रिबेरो बोलते हैं कि पुलिस रिफॉर्म्स की भारत में सकते जरूरत है अभी पुलिस स्वतंत्र थोड़ी ना ह सरकार कंत्रोल करती है हम कोलोनियर सिस्टम को फालो करते आ रहे हैं तो प्रोब्लम यह है एक इग्सपेक्टर तक को भी हटाना है एक और एक करप्ट है एक रिबेरो से केज़ बताते हैं एक इसके बाधी खित करप्शन और उसमें काफी जादा मतलब उसके कॉंटक्स थे और जब हमने उसको हटाने की मांगी तो सोचे कमिशनर के पाद भी अथारिटी नहीं उन्हों ने गोला कि हमने सरकार से परमीशन मांगे और सरकार का जब जवाब आएगा तब हम इसको हटाएंगे तो अभी पुलिस वो स्टेट कंट्रोल है और जब पुलिस रिफार्म आए तो पुलिस रिफएर इस तरीके के एंट को भी बिल्कुल गलत मानते हैं अगर ऐसे एंट कांटर हुआ तो पुलिस क्रिमिनल बन जाएगी शुपारी मिलेगी यहाँ पे पुलिस ओफिसर्स को कि हमारी इससे दुश्मनि इसको मार दो और ऐसे कितने फेक एंट कांटर तो यह चीज है बहुत सारे रिवेयरों के बहुत सारे बयान आते हैं मतला बहुत सारे आर्टिकल्स पुब्लिश करते हैं पुलिस को लेके पॉलिटिक्स को लेके कश्मीर के बारे में भी रिवेयरों का यह कहना है कि आतंक वाद को खतम करना है हमको गोली जब रिवेयरों न कभी तो चलानी पड़ती है गोलिया बाद सामने आतंकवादी गोली ताने कड़ा है आप क्या करेंगे अभी मैं पंजाब प्यार हूँ पंजाब में क्या हाल था उस्वाम में अभी मैं आपको बताऊंगा फिलाल मुंबई और रिबेरो के जो विजन है उनके बारे में सुनि तो यह बहुत गलत होगा वैसे आपको बता दो कि रिबेरो ने एक साल पहले ही हाली में अमिज शाह के किला कुछ बोला था तो इनको एंटी नैशनल बोल दिया था और जूरे रिबेरो का मूड खराब हो गया था पदम भूशन मिला है और इतना मैंने काम किया है देश के लिए और मुझे एंटी नैशनल बोला जाता है यह बिलकुल एकसेप्ट नहीं किया था रिबेरो बोलते हैं कि माइनॉरिटीज को सेकंड क्लास सिटिजन इससे में बताय जा रहा है बनाय जा रहा है बीजेपी के बारे में अमिज शाह के बारे में मोधी जी की वैसे तारी वो बीजेपी को देखा है लक्ष्मी कांत चावला जब मैं पंजाब में था तो वो बीजेपी की लीडर थी कमाल की लीडर थी और भी बहुत सार है मिस्टर अभिलाशी वो भी कमाल की लीडर थे रसे में भी बहुत अच्छे लीडर मेरे बहुत अच्छे रिष्टे रहे ह अर्टल भीयर वाजपे की सरकार कमाल थी है ना सबको साथ लेके चलती थी polarization नहीं था लेकिन आप polarization हो गया है ये खुद बोल रहा है मैं नहीं बोल रहा हूँ ठीक है इनके words है ठीक है तो ये नहीं सही है इसको रोकना पड़ेगा कि अब उसके बाद हम देखते हैं कि इन्होंने मुंबई पर तो नकेल कसी बताते हैं कि पूरी तरीके से crime को मिटाना तो बहुत मुश्किल है आप नहीं मिटा सकते हैं पूरी तरीके से लेकिन आप उस पर कंट्रोल कर सकते हैं कि क्राइम बिर्कुल कंट्रोल रहें तो अंडर वर्ड को बहुत जब इनको पुलिस कमिश्णर बनाय गया था तो अंडर वर्ड अपनी पीक पे था हर जगह उसकी पैट बैढ़ गई थी समझ रहे हैं फिल्म भी प्रेड्यूस करने लगा था अंडर वर्ड इतनी जादा लोग डरते थे लेकिन फिट रिब्यो रहा है और यह सब रिवर्स कर दिया सबसे पहले तो लूप होल्स थे पुलिस में उसको इन्होंने सही किया कि यह गलत है यह नहीं होना चाहिए ठीक है कोई करक्ट है उसको अटाओ तो सबसे पहले तो अंदर का सिस्टम उन्होंने सही किया और उसके बाद सबको जेल में डालना चुरू किया जितने भी बड़े-बड़े अंडर वर्ड के लोग थे फिर आता है पंजाब समझ रहे हैं यह डीजी और पंजाब पुलिस बनके भी गए और उस समय पंजाब जो था बहुत ज्यादा प्रभावित था बहुत ज्यादा खालिस्तानी मुवमेंट चल रहा था और बड़ी दिक्कत थी पंजाब में कोई जाता नहीं था जूली रिवेरो ने बोला कि मेरा यह कर्तव है और मुझे जाने की ज़रूरत है और म पंजाम को यानि कि रात में आतंकी आपको अरेस्ट करते थे पंजाब में बकाइदा सरपंच गाओं के और बहुत सारे लोग मुझे से आके कहते थे कि हम इन आतंकी के खिलाफ नहीं है जिन्होंने हतियार उठा लिये हैं मुंबई और पंजाब को कंपेर करते है कि मुंब आतंकी आतंकी आपको सीधा गोली मारते थे रात में निकलते नहीं थे अगर इनिफॉर्म में देखते थे रात में पंजाब में आपको गोली मार दी जाती थी वही पर ही जो मिलिटेंट्स थे तो हमको प्लेन क्लोच में जाना पड़ता था और बहुत ज़्यादा खत्रा था लेकिन उसके बावजूद रिबेरो का कमाल का काम ऑपरेशन ब्लाक थंडर वन पर मेरा पूरे सेपरेट वीडियो आप देखेगा ऑपरेशन ब्लाक थंडर वन ब्लाक थंडर टू हुआ वरी फैमिली अंदर थी दो गोली इनके लगी बच गए मतलब कुछ हुआ नहीं लेकिन इनकी जो पत्नी है वह उस्पिटलाइज होगी अला कि उनको भी कुछ नहीं हुआ तो हमले भी हुए दो तीन बार इनको पर ऐसासिनेशन एटेंट हो गए है ऐसासिनेशन एटेंट ह पाता हूं पंजाब में जब आतंकीयों को पकड़ा होता ङर्वा था ट्रायल Kraut was . तो वहांके जुझ शीरी जो होते हैं वो बोलते थे रहे हैं पंजाब भारत का हिस्सा है उस समय भी भी है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन यहां पर कंट्रोल जो है वह पुलिस को दिया गया अब इसमें हां इस से हम बिलकुल भी इंक्राइब में इस से इंकार नहीं करते हैं इससे इंकार नहीं करते हैं अपधियार उठालिये वह बहुत सारे बेगुणा भी पख़िजाएंगी अभी जूलियो रिविर काफिस वर्क कर रहे हैं ठीक है, हम देखते हैं कि इनको गुजरात के लिए भी बुलाया गया था, शाह पे बहुत जादा आरोप लगाते हैं, अमिच शाह पे, मतलब अमिच शाह जी की बाइग्राफी मैंने रिव्यू की है, कि मोदी जी तो ठीक है, लेकिन अमिच शाह बहुत जादा पोलराइस करत करते हैं, वो उन्होंने बाट दिया है एक तरीके से, और बड़े खतरनाक हैं, अगर उनको किसी का गाम पसंद नहीं आता, तो खादी उसका ट्रांसफर नहीं करते हैं, बल्कि और भी बहुत कोई जिकदम पीछे पढ़ जाते हाथ दोके, तो आप कोश्या नहीं कर सकते है ठीक है, तो गुजरात के लिए भी बुलाया गया था, ठीक है, जब गोधरा रायक्स हुए थे, और यहाँ पे एक्जामपल देता है, कि देखिए ये पुलिस रिफॉर्म का एक्जामपल है, ठीक है, कंट्रोल रूम में ये एक संदेश आया था, कि एक दिन के लिए कोई पुलिस आक्शन नहीं होगा, और उसी एक दिन में आपको पते, ये 2002 में गुजरात में क्या हुआ, दंगे भढ़के, मुस्लिम भी मारे गए, हिंदू भी मारे गए, बहुत लोग मारे गए उसमें, और बहुत दिक्कते हुई, तो जूलियो रिफॉर्यों बोलते है, अग उनके आर्टिकल से ही, बहुत सार उनके आर्टिकल में, फॉलो करता रहता हूं इनको, ठीक है, इनके इंटर्व्यूस इनके आर्टिकल को, तो मैं आपको बता रहा हूं, तो बताते हैं कि, वहां पे पॉलिटीशन ही बैटके पीछे से नेरेट कर रहे थे कि कोई आक्शन ही लेना है, तो ऐसे तो चलता नहीं फिर, तो पुलिस रिफॉर्म की सक्त जरूरत है, अचा इसमें जूलियो रिवरो बताते हैं कि, पुलिस की सालरी बहुत कम है, अब सालरी मत बढ़ा ही है, लेकिन उनको बेसिक नीट्स जो है उनकी रिटार्मेंट के बाद उनके बच् कुछ के लिए उसमें रहना, पुलिस वालों की चुट्टी आने, तो आप कुछ उनको रियायते दीजे, भले ही सालरी आप बढ़ाईए, अगर आप सालरी बढ़ाएंगे, तो और भी जो सरकारी में हकमा है, वो बोलेगा हमारी भी सालरी बढ़ाईए, तो हमारी भी सालरी जो लोगों की परिशानियों को सुनते थे, सोशल वर्क बहुत जादा करते है, अभी तो काफी मतलब इनकी उमर हो चुकी है, ठीक है, तो सोशल वर्क काफी, 1986 में दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, कि जब ये पंजाब गय तो वहां पे हम देखते हैं, कि जालंधर को और इनकों पर फायर करने लगे, किसी तरह ये बचे, एक गाड हाला कि इसमें हम देखते हैं कि मर गया था, शहीद हो गया था, लेकिन रिवेरो बज गय था, हाला कि दो बोलिया लगी थी, ठीक है, तो उसके बाद फिर होस्पिटल में, और फिर हम ये देखते कि 1991 में, जब रोमानिया में थे ये, तब भी बुकारेस्ट में भी इनके ओपर अटाक हुआ था, क्यूं, क्यूंकि इन्हों ने खालिस्तानी मुवमेंट जो पूरा पंजाब में चल रहा था, उस पे पूरा इन्हों ने टेक डाउन किया था, कारवाई की तो जूलियो रिवेरो न देखने भागवान ने तो कैसे जीवन जी रहा हो बताłया, लेकिन इणसानों ने बनाया मुझे यह समझ में आता कि हर इंसान यह कहता कि मेरा रिलीजन सबसे बड़ा है या या मेरा रिली जव बनाबर है अगर आप ऐसा बोड़ने है तो दूसरे रिलीजन के अगर भगवान एक है तो फिर ऐसा कैसे हो सकता है कि हर रिलीजन एक बनलब हमारा रिलीजन सबसे बड़ा है फिर तो हर रिलीजन बनाबर है तो भगवान पर ज्यादा महत्व देते हैं बकायदा रिलीजन पर ऐसे वेजिटेरियन है जूलियो रिबेरो काफी लिब्रल है काफी सेक्यूलर है और जब इनको आंटिनैशनल बोला गए तो इनको बहुत गुसाइथ इनको और सही बात है इतने एक इतने बड़े दिगज पोलिस ऑफेसर जिन्होंने इतना ज़ाधा काम किया है हमारे भारत क के लिए उनको जब इस तरीके की नेम कॉलिंग जब होती है तो बहुत ज़्यादा बुरा लगता है ऐसा नहीं होना चाहिए फिलाल भी बहुत सारे इंटर्व्यू देते हैं जूलियो रिबेरों बहुत सारे सोचल वर्क भी करते हैं बहुत सारे इंस्टिट्यूट से भी से एसोसियेटेड है और कमाल करियर रहा है तो यह एक शौट बायोग्राफी थी आई होप आपको पसंद आई होगी खुछ रहे पर तरहीं देशा चिद्धान तक नहीं होता ही सैनिवर् झाल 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 झाल